एक गांव में मायरा अपने पिताजी के साथ रहा करती थी। मायरा की माँ नहीं थी और मायरा का पिता रुद्रा बहुत बड़ा शराबी था। वह हर रोज शराब के नशे में ही रहा करता था। एक दिन रुद्रा सोचता है, मेरी बेटी मायरा अभी छोटी है, उसे माँ के प्यार की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है और मैं तो हर रोज़ शराब पी के शराब के नशे में रहता हूँ। मायरा का कोई ख्याल रखने वाला होना चाहिए, मेरा भी ख्याल रखे, मैं रोज़ शराब जो पीता हूँ। ये सोचकर वो दूसरी शादी कर लेता है रेवा नाम की एक लड़की के साथ। रेवा बहुत ज़्यादा कंजूस लड़की होती है और उसका स्वभाव भी बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। वो शादी के बाद मायरा पे खूब ज़्यादा अत्याचार करने लगती है और उसे अपनी नौकरानी की तरह रखने लगती है। लेकिन मायरा ये सारी बातें अपने पिताजी को बताती थी, लेकिन मायरा का पिता नशे में रहा करता था तो उसे कुछ भी समझ में नहीं आया करता था। इसके बाद रेवा इस चीज़ का फुल फ़ायदा उठाने लगती है और वो मायरा से घर के सारे काम भी करवाने लगती है। और एक दिन रेवा मायरा को पीट रही होती है, तभी रुद्रा शराब के नशे में नहीं होता है और वो सारी चीज़ें देख लेता है। तो वो रेवा से कहता है, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुमने मेरी बेटी मायरा को मारा। मैंने तुम्हें मायरा का ख्याल रखने के लिए शादी किया था, लेकिन तुम तो उस पर राज कर रही हो। इतना कहकर वो रेवा पे खूब ज़्यादा अत्याचार करता है और उसे अपने घर से बाहर निकाल देता है।